ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षु उन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। नम ॐ विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सरस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्णा। आप सभी का दंडवत प्रणाम। आप सभी का स्वागत है श्रील प्रभुपाद लीलामृत के इन सत्रों में। श्री सतस्वरूप दास गोस्वामी जी द्वारा बहुत ही सुंदर और प्रयासपूर्ण तरीके से श्रील प्रभुपाद की सनातन धर्म के प्रचार प्रसार की जो पूरी जीवन यात्रा है उसको लिपिबद्ध किया गया है और यहाँ इन सत्रों के द्वारा हम श्रील प्रभुपाद लीलामृत के उन्हीं प्रकरणों को पढ़ने का, सुनने का, समझने का और जो ग्राह्य बिंदु है उसे आचरण करने का प्रयास करेंगे। अब तक पिछले सत्र के आधार पे हमने श्री सतस्वरूप दास गोस्वामी जी द्वारा लिखी श्रील प्रभुपाद लीलामृत से आठ प्रकरण, अंतिम सत्र में हमने प्रकरण आठ दिल्ली के वीरान में अकेले रोदन, श्रील प्रभुपाद के जीवन के बारे में जाना और समझा। वास्तव में पिछले सत्र के पश्चात कई भक्तों का, कई श्रोताओं का कहना था कि सिर्फ पढ़ने मात्र से हमें इतना आ, अंदर से भाव उमड़ आ रहा है कि वास्तव में यदि हम में से कोई उस समय श्रील प्रभुपाद के साथ होता तो क्या हमारी योग्यता थी कि हम उनकी कोई मदद, कोई सहयोग, किसी भी प्रकार से अपनी सेवा दे पाते। हमें इसका ना तो स्मरण है और ना हम इसको अभी अनुभव कर सकते हैं। पर एक कार्य जो हम सभी आज भी कर सकते हैं, अभी कर सकते हैं और अब से कर सकते हैं, वो ये कि इन विषयों को पढ़ने, सुनने और समझने के पश्चात उनके प्रयास की सार्थकता हम अपने जीवन में लाने का अवश्य अपनी तरफ से एक श्रील प्रभुपाद की आर्मी का, श्रील प्रभुपाद की सेना का एक सदस्य बनने के रूप में इस क्रम में कर सकते हैं कि आसपास जितना भी अनर्थकारी अज्ञान हो सनातन को समझने का, स्वयं के जीवन में जितना भी आलस्य हो, प्रमाद हो भगवत प्राप्ति के तत्व को समझने के लिए, उन सबको स्वयं के जीवन से और दूसरों के जीवन से दूर करने का हम निश्चित रूप से प्रयास करते हैं, पर कोई भी प्रयास पहले स्व से आरंभ होता है। तो अपनी भक्ति को, अपनी साधना को श्रील प्रभुपाद द्वारा दिए गए पाँच जो प्रमुख नियम है, चार नियम और सोलह माला, उसके साथ साथ जो पुस्तक पढ़ना, जो आचार प्रचार व्यवहार में भगवत भगवत भक्ति, नवधा भक्ति की विधियों को लाने का उनका अनुरोध रहा है। बहुत ही सुंदर शब्दों में, सरल शब्दों में उन्होंने हमेशा बहुत ही स्नेहपूर्ण शब्दों में, करुणामय भाव में हम सभी शिष्यों को, सभी श्रोताओं को और केवल किसी देश विशेष नहीं अपितु समस्त मानव जाति के लिए कहा है, तो हम उसमें जरूर अपना योगदान कर सकते हैं और ये प्रयास हम स्वयं से शुरू कर सकते हैं। तो आज हम प्रकरण नौ, जिसका नाम है, तो ये प्रकरण आठ था हमारा, जिसका नाम था नई दिल्ली वीरान में अकेले रोदन। इसको हमने दो सत्रों में, पिछले दो सत्रों में समझा था। और आज का जो हमारा प्रकरण है उसका वो है प्रकरण नौ और उसका नाम है वृंदावन का एक निवासी। तो सिर्फ वृंदावन नाम से ही हम सभी अत्यंत भाव आप्लावित हो जाते हैं। श्रील प्रभुपाद का ये वृंदावन वास कैसा था, ये हम श्री सतस्वरूप गोस्वामी जी द्वारा लिखी गई पुस्तक के पंक्ति दर पंक्ति पढ़कर समझने का प्रयास करेंगे। तो आरंभ करते हैं श्रील प्रभुपाद लीलामृत प्रकरण नौ, वृंदावन का एक निवासी। प्रकरण नौ, वृंदावन का एक निवासी। मैं वृंदावन में अकेला बैठा लिख रहा था। मेरे गुरु भाई ने मुझसे आग्रह किया, भक्ति वेदांत प्रभु आप यह अवश्य करें, संन्यास आश्रम स्वीकार किए बिना कोई उपदेशक नहीं बन सकता। इस प्रकार उन्होंने आग्रह किया। आग्रह उन्होंने नहीं किया, अब वस्तुतः मेरे आध्यात्मिक गुरु ने किया। वे चाहते थे कि मैं उपदेशक बनूं, इसलिए उन्होंने इस गुरु भाई के माध्यम से जोर दिया, तुम स्वीकार करो। अतः अनिच्छा पूर्वक मैंने स्वीकार किया। श्रील प्रभुपाद स्मरण करते हैं। इंजन के पीछे पीछे यात्रियों के डिब्बे लगभग चुपचाप आगे बढ़ते रहे। पटरियों पर छक-छक की धीमी लय में गाड़ी स्टेशन के बाहर हुई। माल गोदामों, झुग्गी झोपड़ियों, पुरानी दिल्ली के किले निजामुद्दीन में कूड़े के ढेरों जिनके ऊपर सैकड़ों कौवे और गिद्ध मंडरा रहे थे, और तब संगमरमर के गुंबदों वाली लाल बलुआ पत्थर की एक मस्जिद को पार करती हुई वह आगे बढ़ती गई। अभय एक तीसरे दर्जे के डिब्बे में बैठे थे। उनका सामान सीट के नीचे रखा था। उन्होंने देखा कि मजदूर हाथ में धातु के बने टिफिन के लंच के डिब्बे लिए हुए रेल की पटरियों के पास से जा रहे थे। तब फूस और मिट्टी से बनी झोपड़ियों से घिरे कारखानों पर उनकी दृष्टि गई। छप्परों वाले घरों और तिरपाल के तंबुओं में से उपलों से उठता धुआँ सवेरे की हवा में भर रहा था। इंद्रप्रस्थ बिजली घर की ऊंची चिमनियां एक दूसरे ही प्रकार का धुआं उगल रही थी और इंजन से निकलता धुआं काले बादल की तरह पीछे की ओर उड़ता जा रहा था। रेल की लाइन की बगल में कांटेदार झड़बेरी की झाड़ियों में लाल और बैंगनी रंग के जंगली फूल खिल रहे थे। दूर पर मथुरा जाने वाली सड़क दिखाई दे रही थी, जिसकी दोनों ओर फलहीन कीकर के पेड़ गोट सरीखे खड़े थे। आगरा जाने वाली यह सवेरे की गाड़ी थी और यात्री थोड़े थे। अभय को उससे मथुरा तक जाना था, उसके बाद तांगा से उन्हें वृंदावन पहुंचना था। भारतीय रेल से वे विस्तृत यात्रा कर चुके थे, विशेषकर 1920 ईस्वी, 1930 और 1940 ईस्वी के बीच में, जब व्यवसाय के लिए उन्हें बंगाल, पंजाब, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में यात्राएं करनी पड़ी थी। वे वृंदावन कई बार आ चुके थे। रेलवे टाइम टेबल पलटते हुए बचपन के दिवा स्वप्नों में वृंदावन पहला स्थान था जहां की यात्रा वे करना चाहते थे। 1925 ईस्वी की उनकी पहली वृंदावन यात्रा एक बहुत संक्षिप्त तीर्थ यात्रा थी। उस समय वे व्यवसाय के सिलसिले में आगरा गए थे। उसके बाद 1932 ईस्वी में श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती वृंदावन की परिक्रमा पर गए। अभय के लिए वह एक स्मरणीय यात्रा थी। अभय ने कोसी में उनका प्रवचन सुना था और श्रील भक्ति सिद्धांत ने लक्षित किया था कि वह सुनने में रुचि रखता है। और तब तीन वर्ष बाद अपने आध्यात्मिक गुरु के साथ वे फिर राधाकुंड गए थे, लेकिन इस तरह निवास करने के लिए पहले कभी नहीं गए थे। साधारण सफेद धोती पहने हुए, माला की थैली में जबकि गुरियों पर अंगुलियां फेरते हुए और भगवान के पवित्र नाम का चुपके से कीर्तन करते हुए अभय ने खिड़की से बाहर देखा। रेलगाड़ी फरीदाबाद के घने झुरमुटों के पार हुई और खेतों के बीच पहुंची। कहीं गेहूं, कहीं दाल, कहीं गन्ने के खेत रेलवे लाइन के किनारे से आधी मील तक फैले थे। खेतों के बाद जहां तक दृष्टि जाती ऊसर सूखी भूमि का विस्तार था। गाड़ी की रफ्तार तेज हो रही थी। गांव के बाद गांव पीछे छूटते जा रहे थे। दिल्ली से एक घंटे की यात्रा के बाद जमीन समतल और खुली मिलने लगी। बीच बीच में छोटे गांव थे। कभी कभी अभय को कोई विचित्र पुराना मंदिर दिख जाता, लेकिन अधिकतर फैलाव तो समतल भूमि का ही था। कहीं ऊसर जिस पर कुछ ताड़ के पेड़ खड़े मिलते और कहीं जोते बोए सिंचित खेत। ऊपर नीले आकाश और उसमें धधकते सूर्य का राज था। बहुत समय से अभय की इच्छा वृंदावन में रहने की थी और अब उनके मार्ग में कोई बाधा नहीं रह गई थी। उनका प्रयोजन वही बना रहा, बैक टू गॉडहेड के लिए लेख लिखना और हर पखवाड़े उन्हें दिल्ली में मुद्रा तक पहुंचाना। जब तक बस चले दिल्ली जाना और बैक टू गॉडहेड का वितरण करना, किंतु रहना उन्हें वृंदावन की शरण में ही था। उनके मन में केशी घाट के निकट वंशी गोपाल जी मंदिर के ऊपर का कमरा था, जहां से लगभग सारा वृंदावन दिखाई देता था। और उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में जब वे झांसी से वहां गए थे, तभी से उन्होंने मंदिर के प्रबंधक से संपर्क बनाए रखा था।
तो दिल्ली की कितनी भी कठिन परिस्थितियों वाला अनुभव श्रील प्रभुपाद के पास रहा, पर उसने उनके भौतिक कठिनता के अनुभव ने उनको उनके आध्यात्मिक संधान से, लक्ष्य से कभी भी विमुख नहीं किया। तो उद्देश्य था कि अभी भी बैक टू गॉड हेड का उन्हें प्रचार करना है, की पत्रिका लिखनी है, उसका प्रकाशन कराना है और उसका वितरण करना है। दिल्ली जाने के लिए ट्रेन का माध्यम रहेगा और पत्रिका का वितरण करने के लिए जब तक बस चले। तो श्रील प्रभुपाद कहीं पत्रिका फेंक के नहीं आते थे, कहीं किसी बुक स्टोर पे, अखबार के जहाँ पे बिकते हैं उस तरह के स्थान पर नहीं रखते थे। वो व्यक्तिगत रूप से पुस्तक पत्रिका को वितरित करते थे और इसके लिए उन्होंने बहुत समय से उनकी इच्छा थी, पर पारिवारिक, सामाजिक और आध्यात्मिक जिम्मेदारियां जिस प्रकार से वो वहन कर रहे थे, व्यावसायिक, उसमें वो उस समय नहीं निकाल पाए थे कि वो वृंदावन जाकर कभी इस प्रकार सहज तरीके से निवास कर सके। और अब जब उनका ध्येय पहले से भी बहुत ज़्यादा स्पष्ट था, उन्होंने वो कमरा चुना, वो कमरा उनके मन में विचार में था जहाँ से पूरा वृंदावन दिखाई देता है। वृंदावन जाने में अभय अपने पूर्वगामी आध्यात्मिक गुरुओं का अनुसरण कर रहे थे। श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती और भक्ति विनोद ठाकुर के निवास स्थान राधा कुंड में थे और वे वृंदावन में प्रवचन कर चुके थे। गौर किशोर दास बाबा जी, जगन्नाथ दास बाबा जी, विश्वनाथ चक्रवर्ती और नरोत्तम दास ठाकुर या तो वृंदावन में रह चुके थे या भगवान चैतन्य की जन्मभूमि के निकट नवद्वीप में। भगवान चैतन्य और उनके बाद के अनुयायियों का वृंदावन से विशेष घनिष्ठ संबंध था। भगवान चैतन्य ने रूप गोस्वामी और सनातन गोस्वामी को वृंदावन में कृष्ण के लीला स्थलों की खोज निकालने के लिए भेजा था, जो शताब्दियों के दौरान विस्मृत हो गए थे। रूप और सनातन अपने प्रतिष्ठित सरकारी पदों का त्याग करके वृंदावन में रहने लगे थे। साधारण लंगोटी पहनकर वे बिना किसी निश्चित निवास के हर रात भिन्न भिन्न पेड़ों के नीचे बिताते हुए वृंदावन में रह चुके थे। वृंदावन में छह गोस्वामियों के नाम से विख्यात व पूजित इन दोनों ने और जीव गोस्वामी, रघुनाथ दास गोस्वामी, रघुनाथ भट्ट गोस्वामी और गोपाल भट्ट गोस्वामी ने मिलकर कृष्ण भक्ति पर विशाल साहित्य तैयार किया था। उन्होंने धनाढ्य वैष्णवों को वृंदावन के गोविंद जी, मदन मोहन, राधा दामोदर, राधा रमन जैसे वृहद मंदिरों के निर्माण के लिए प्रेरित किया था। भगवान चैतन्य के संसार त्यागने के कुछ समय बाद ही रघुनाथ दास गोस्वामी ने राधा कुंड पर कृष्ण के एक लाख नामों का उच्चारण किया था और भगवान चैतन्य की लीलाओं पर वे प्रतिदिन कई घंटे प्रवचन करते रहे थे। वहीं पर कृष्णदास कविराज ने भी चैतन्य चरितामृत का संकलन किया था, जिसमें भगवान चैतन्य का जीवन चरित और उनके उपदेशों का वर्णन है। उन गौड़ी वैष्णवों ने भी जो वृंदावन में नहीं रहते थे, वृंदावन को सदा अपने हृदय में धारण किया और उसकी महिमा का उद्घोष किया। तो जाते समय भी भावनाओं के आवेग में भी व्यवस्थित गुरु शिष्य परंपरा का श्रील प्रभुपाद ने भली भांति ध्यान रखा। हमारे षट गोस्वामी रूप सनातन, रघुनाथ दास, रघुनाथ भट्ट, जीव गोस्वामी, हमारे गोपाल भट्ट गोस्वामी, सबने वृंदावन में निवास किया है। पूर्ववर्ती आचार्य चाहे वो विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर रहे हों, चाहे हमारे नरोत्तम दास ठाकुर रहे हों, कभी उन्होंने वृंदावन में, कभी चैतन्य महाप्रभु के निवास स्थान जहाँ पे उनका जन्म स्थान है नवद्वीप, वहां पर निवास किया। तो एक प्रकार से श्रील प्रभुपाद जो वृंदावन की भक्तिमय उर्वरा भूमि है, भक्ति के लिए इतनी अनुकूल भूमि है, उस स्थान पर पुनः जाने के और निवास करने के लिए इसलिए इच्छुक थे ताकि वो अपने अंदर की जो ऊर्जा शक्ति है प्रचार प्रसार की उसको अब फिर पुनः संचित कर सके और उनके स्वयं के गुरु महाराज जिनसे उन्होंने राधा कुंड पर मिले थे, वहाँ रघुनाथ दास गोस्वामी जो चैतन्य महाप्रभु के लीला तिरोधान के बाद शरीर उनका समाप्त जब उन्होंने समाप्त किया था यहाँ से, तो वहाँ आकर रुके हैं राधा कुंड पर और एक लाख नामों का जप करते थे। कई कई घंटे वो चैतन्य महाप्रभु की लीला का वर्णन करते थे। तो वो दिव्य धाम है वृंदावन, जहाँ प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से हर भक्ति में उग में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित व्यक्ति का मन मस्तिष्क हृदय बंधा रहता है, वृंदावन में वास करने को मिले। चैतन्य चरितामृत में वर्णन है कि पुरी से वृंदावन तक यात्रा करते हुए भगवान चैतन्य कितने भाव विह्वल हो गए थे। जगन्नाथपुरी में श्री चैतन्य महाप्रभु का हृदय उल्लसित प्रेम में डूबा था, किंतु जब वे वृंदावन के मार्ग पर आगे बढ़े तो वह प्रेम सौ गुना अधिक हो गया। जब वे मथुरा पहुँचे तो भगवान का उल्लसित प्रेम हज़ार गुना अधिक हो गया, लेकिन जब वे वृंदावन के वनों में भ्रमण करने लगे तो वह लाखों गुना अधिक हो गया। जब वे कहीं अन्यत्र होते तो वृंदावन के नाम मात्र से उनके हृदय में प्रेम उमड़ पड़ता। अब जब वे वृंदावन के वन में सचमुच भ्रमण करने लगे तो दिन रात उनका हृदय उल्लसित प्रेम में डूबा रहने लगा था। उनका खाना, पीना, नहाना, धोना केवल आदत के तौर पर होता था। वृंदावन भगवान कृष्ण के शाश्वत आध्यात्म लोक का लौकिक रूप है, जिसका वर्णन स्वयं भगवान ने भगवत गीता में किया है। एक अन्य प्रकृति है जो शाश्वत है और प्रकट अप्रकट पदार्थ से परे है। उसका नाश कभी नहीं होता। वह परम लक्ष्य है। जब कोई वहाँ पहुँच जाता है तो वह कभी वापस नहीं आता। वह मेरा परम धाम है। कृष्ण की सच्चिदानंद लीलाओं का और उनके धाम गोलोक वृंदावन का वर्णन बहुत से वैदिक ग्रंथों में हुआ है। मैं आदि देव आदि सृष्टिकर्ता गोविंद की आराधना करता हूँ, जो आध्यात्मिक रत्नों से निर्मित धामों में रहते हैं, जहाँ वे लाखों कल्प वृक्षों से आच्छादित और सहस्त्रों लक्ष्मियों या गोपियों से बड़ी श्रद्धा और प्रेम से सेवित कामनाओं की पूर्ति करने वाली गायों को चराते हैं। लक्ष्मी सहस्त्र सत संभ्रम से विमानम गोविंदम आदि पुरुषम तमहम भजामी। तो वृंदावन का वर्णन वास्तव में अनेकों दिव्य ग्रंथों में हुआ है। यद्यपि भगवान कृष्ण का धाम गोलोक वृंदावन भौतिक जगत से अत्यंत परे है, किंतु वे जब पृथ्वी पर अवतरित होते हैं, तब वे अपने शाश्वत धाम का प्रदर्शन भारत के वृंदावन में करते हैं। उत्तर भारत के उस चौरासी वर्ग मील का क्षेत्र का तादात्म्य आध्यात्मिक आकाश के शाश्वत लोक से है। वृंदावन में वास करने और मरने से भक्त का शाश्वत आध्यात्म लोक में पहुँच जाना निश्चित हो जाता है। वृंदावन के निवासी यहाँ तक कि वहाँ के पशु भी महान हैं। जीवन के अंत में उनका स्थानांतरण गोलोक वृंदावन हो जाएगा।
इसलिए ब्रह्मा जी ने भी प्रार्थना की कि वे वृंदावन के सीमांत पर दूर्वा दल के रूप में जन्म पाए, जिससे इन पवित्र भक्तों की चरण रज उन्हें पवित्र कर दे। और वैष्णव शास्त्रों में ऐसा उल्लेख है कि वृंदावन की अल्पकालिक यात्रा से भी कोई अपने हृदय में परम भगवान की अनुभूति कर सकता है। श्री चैतन्य चरितामृत का कथन है, भगवान कृष्ण के दिव्य शरीर की भांति गोकुल सर्वव्यापक, अनंत और सर्वोपरि है। नीचे ऊपर सर्वत्र उसका अबाध विस्तार है। भौतिक जगत में उस दिव्य लोक का दर्शन भगवान कृष्ण की ईक्षा से होता है। वह मूल गोकुल से अभिन्न है। वे दो अलग अलग लोक नहीं है। वहां की भूमि चिंतामणि है और वहां के वनों में कल्प वृक्षों का बाहुल्य है। यद्यपि भौतिक चक्षुओं को वह सामान्य स्थान लगता है, कृष्ण भावनामृत की साधना के लिए आदर्श स्थान व्रज भूमि या वृंदावन है, जहाँ के लोग स्वाभाविक रूप से कृष्ण से प्रेम करते हैं और कृष्ण स्वभावतः उनसे प्रेम करते हैं। गाड़ी मथुरा पहुंची। अभय अपने सामान के साथ नीचे उतरे और चारों ओर देखते हुए उनकी निगाह हाल में बने मथुरा जंक्शन की इमारत पर गई। द्वार से होकर स्टेशन से बाहर निकलने पर उन्हें एक तांगा वाला मिला। उससे किराया तय करके वे केशी घाट चले गए। डगमग करती घोड़ा गाड़ी आधे मील तक रेलवे लाइन और रेलवे यार्ड के बीच की सड़क पर चलती रही। मुख्य सड़क आने पर वे लोग बाईं ओर मुड़ गए। लाइन के नीचे एक पुल से गुजरते हुए वे एक खुले बाजार में पहुंचे। फलों, सब्जियों और अनाजों के ढेर के ढेर जमीन पर रखे थे। उनकी बगल में बैठे व्यापारी वस्तुओं के विनिमय और तौल में लगे थे, जबकि खरीदारों की भीड़ इधर उधर आ जा रही थी। पीले, हरे, गुलाबी, बैंगनी रंग की चटकीली साड़ियां पहने हुए मथुरा की स्त्रियां खरीदारी करती बाजार में घूम फिर रही थी। आने जाने वाले वाहनों में अधिकतर बैलगाड़ियां थी। बैलों के कंधों के बीच प्रायः जुए हुए जुए पर बैठे गाड़ीवान लकड़ी के दस्त से बंधी रस्सी के कोड़े से कभी एक बैल को हाँकते तो कभी दूसरे को। वृंदावन के मार्ग में यद्यपि यह सबसे घना बसा क्षेत्र था, तो भी दिल्ली की तुलना में यह साधारण और ग्रामीण लगता था। तो सरल सहज वृंदावन की उस समय की ये पढ़ते समय ऐसा लगता है जैसे कि हम सामने वृंदावन में ही चल रहे हैं, किधर बाएं किधर दाएं, किस प्रकार के लोग हैं, किस प्रकार के सामान है, किस प्रकार का परिवेश है, अगल बगल हरियाली किस प्रकार की है, ये सब कुछ श्रील प्रभुपाद की स्मृति में अक्षुण्ण था और श्री सत्यरूप दास गोस्वामी जी ने उसे यथावत यहाँ पर प्रस्तुत किया है। वास्तव में जिन्होंने भी वृंदावन के दर्शन किए हैं उन सबको इस बात का अनुभव होगा कि वृंदावन हमें कभी भी भौतिक दृष्टि से नहीं देखना चाहिए, वृंदावन हमें शास्त्रों में जैसे वृंदावन का वर्णन है उस क्रम में पढ़ना चाहिए। तो सतस्वरूप दास गोस्वामी जी ने बहुत ही संक्षिप्त में पर बिल्कुल चुने हुए बिंदुओं के साथ वृंदावन का दर्शन कराया है।
सूर्य सिर पर था, लेकिन तांगा के ऊपर की छतरी से कुछ छाया मिल रही थी। ग्रीष्म का ताप समाप्त हो चुका था। बाजार के बाद सड़क दाहिनी ओर मुड़ी और भगवान श्री कृष्ण के जन्म स्थान के निकट सफेद गुंबदों वाली रेतीले पत्थर की बनी भरी भारी भरकम मस्जिद दिखाई पड़ी। शताब्दियों पहले आक्रमणकारी मुसलमानों ने भव्य कृष्ण मंदिर को नष्ट कर दिया था और उसके स्थान पर मस्जिद बना दी थी और अब मस्जिद के ठीक सामने एक नया और पहले से छोटा आकार का कृष्ण मंदिर खड़ा था। वे तिराहे पर पहुंचे जहां से नई दिल्ली, मथुरा नगर और वृंदावन की सड़कें फटती थी। तांगे वाले ने घोड़े को कोड़ा लगाया और तांगा वृंदावन की सड़क पर शुभ्र गायों के झुंड बीच से होता हुआ आगे बढ़ा। चरवाहा भी अपनी लाठी लिए उनके बीच चल रहा था। सड़क तांगों और धीमी गति से चलने वाली चरमराती बैलगाड़ियों से भरी थी। बैलगाड़ियों पर बाजार में बिकने वाले सामान लदे थे और उन्हें ठिगने काले भैंसे खींच रहे थे। अपनों से भी बड़े कलही और बालू के बोरे पीठ पर लादे लंबी पतली टांगों वाले छोटे कद के गधों की पंक्ति अलग चल रही थी। परिक्रमा के दिनों जब अभय अपने आध्यात्मिक गुरु के दर्शन के लिए यहाँ आए थे, यद्यपि तब से उनके जीवन में काफी परिवर्तन हो चुका था, फिर भी वृंदावन वही का वही था। उन्हें लगा कि दिल्ली की भीड़, गर्मी, धुआं और लोगों के लड़ाई झगड़े पीछे छोड़ यहाँ आकर उन्होंने बहुत अच्छा किया। यह उनके लिए सहज राहत थी। फिर भी यद्यपि वृंदावन के लिए उनके मन में दिव्य भाव थे, उन्होंने जो दिल्ली के प्रचारक के रूप में महीनों कार्य किया था, उसकी यादें उनके मन में बनी थी। सड़क की सड़कों में बैक टू गॉडहेड लेकर स्थान स्थान पर घूमने की यादें। दिल्ली की जिंदगी अविरत जोरदार प्रचारों की प्रचार की जिंदगी थी। अब उनकी अवस्था साठ वर्ष से अधिक हो रही थी, लेकिन वे वृंदावन अवकाश ग्रहण करने नहीं आए थे। घर गृहस्थी की जिम्मेदारियों से उन्होंने अवकाश ग्रहण कर लिया था, लेकिन बैक टू गॉडहेड को इलस्ट्रेटेड वीकली की तरह जनप्रिय और बढ़िया बनिया बनाने की जिम्मेदारियों से नहीं। उन्हें वृंदावन में निवास करना था और दिल्ली आते जाते रहना था, लेकिन प्रचार का कार्य उन्हें कभी बंद नहीं करना था। तो हमें स्मरण हो, जैसा मैंने एकदम आरंभ में ही कहा था कि उद्देश्य श्रील प्रभुपाद का सदैव स्पष्ट रहा, एक निष्ठ उद्देश्य, एक निष्ठ उनके जीवन में सतत प्रेरणा रही अपने गुरु के आशीर्वचनों को साकार करने की। तत्पश्चात जैसे जैसे दुबला पतला घोड़ा आगे बढ़ता रहा और पुलिस थानों और जानवरों के लिए बने पानी के हौज जब पीछे छूटते छूट गए, वैसे ही ऊंचे वृक्षों से वृंदावन के परिसर का बोध हुआ। सड़क की दोनों ओर बगीचों के अहाते और निजी संपत्ति और आश्रम दिखाई देने लगे। चमचमाती धूप में कोमल श्वेत मालती, सुनहरे गेंदा, लाल चमेली और कई प्रकार के पेड़ व फूल जो केवल वृंदावन में मिलते हैं, तेज धूप में खिले हुए थे। बाईं ओर राधा गोविंद का कोट सरीखा मंदिर धुंधला सा दिखाई दे रहा था और ठीक उसके सामने दूरी पर रंगनाथ के मंदिर का ऊंचा शिखर दिखाई दे रहा था। तांगा तंग सड़कों में से होकर चला, जिसकी दोनों ओर बाजारों की भीड़ थी।
और शहरी मकान थे। आगे बढ़ने पर शांति मिली। तब एक तंग गली के सिरे पर यमुना जी के किनारे केशी स्नान घाट के निकट वंशी गोपाल जी के मंदिर का एक छोटा सा सुंदर अलंकृत द्वार दिखाई दिया। मंदिर का भवन संकरा तिमंजिला था, जिसमें तीन गुंबद और कई अलंकृत मेहराब थे। मोड़ के किनारे की नाली पार करने के बाद अभय संगमरमर की तीन सीढ़ियाँ ऊपर चढ़े और मुख्य द्वार से अंदर प्रविष्ट हुए। तांगे वाला उनका सामान लिए हुए पीछे चल रहा था। द्वार पार करने पर उन्होंने अपने जूते उतार दिए और लोहे की झंझरी से आच्छादित खुले आँगन में प्रवेश किया, जिसके दुमंजिले पर कुछ पक्षी बैठे थे। आँगन का एक हिस्सा सूर्य की किरणों से आलोकित था। वहाँ स्तंभ पर गमले में तुलसी का पौधा विराज रहा था। मंदिर शीतल और शांत प्रतीत हुआ। प्रांगण से लगा हुआ श्री विग्रह कक्ष था, जिसके द्वार बंद थे और उनमें ताले लगे हुए थे। ऊपर कमरों वाला एक तहखाना था, जिसका द्वार आँगन से दिखाई दे रहा था। कपड़े टांगने के लिए बंधी रस्सी पर फैलाई हुई कुछ साड़ियाँ और कपड़े लटक रहे थे। मंदिर के पुजारी महंत गोपाल ने, जिन्हें अभय सन उन्नीस सौ चौवन ईस्वी से जानते थे, हर्षपूर्वक उनका स्वागत किया। उनकी आयु लगभग वही थी जो अभय की। उनके बाल लंबे और सफ़ेद थे और दाढ़ी बिखरी हुई थी। यद्यपि अभय का पहनावा मामूली था, लेकिन गोपाल की तुलना में जो केवल एक मोटी धोती पहने थे, वे अच्छी वेशभूषा में लगते थे। गोपाल अभय को ऊपर ले गए। बाहर छत पर निकलकर जब अभय ने चारों ओर का अद्भुत दृश्य पुनः देखा तो वे मुस्कुराने लगे। मुश्किल से सौ ही गज की दूरी पर यमुना थी। वह उनके ठीक सामने प्रवाहमान जल की केवल पतली धारा ही नहीं थी, वरन उनकी दाईं ओर और बाईं ओर बल खाकर बहती हुई विस्तृत जलराशि थी, जो तीसरे पहर के सूर्य के प्रकाश में चमचमा रही थी। जहाँ तक दृष्टि जाती थी, वहीं बालू के डेल्टा दिखाई देते थे। कई चरती हुई गाय, भैंसों के झुंड, कहीं घास से आच्छादित यमुना के तट, कहीं मैदान, कहीं पेड़, और विपरीत दिशा में वृंदावन का कस्बा था, जिसमें दर्जनों मंदिरों के शिखर और गुंबद दिखाई पड़ रहे थे। छत पर अभय का छोटा सा कमरा अकेला था, उसमें दोहरे तंग दरवाजे थे और खिड़कियों में छड़ लगे थे। अभय की छत पर वानर अपने नन्हे बच्चों को लिए निश्चिंतता से देखते हुए बैठे थे। बच्चे के ठीक बाहर एक दो दरवाजे के ठीक बाहर एक दो फुट का सीमेंट का शंकु इस बात की सूचना देता था, खड़ा था कि मंदिर का श्री विग्रह ठीक नीचे विराजमान है। अभय कमरे में गए। छड़दार खिड़कियों से वे केशी घाट का महल, गोपीनाथ मंदिर का आराध्य शिखर और उसके आगे चौड़ी यमुना का अबाध प्रवाह, हरे भरे किनारे और आकाश सभी कुछ देख सकते थे। कमरे की सभी वस्तुओं, मिट्टी के तेल का छोटा सा दीपक, स्नानार्थ कुएँ से जल निकालने की बाल्टी और रस्सी आदि से अभय को अवगत कराने के बाद गोपाल ने सावधानी से सरकारी टिकट लगा किराए का एक अनुबंध पत्र निकाला। अभय ने अपने को दिवंगत श्री श्रीमद भक्ति सिद्धांत सरस्वती प्रभुपाद का शिष्य घोषित करते हुए उस पर एक संक्षिप्त अनुच्छेद लिखा। इस बात के प्रमाण स्वरूप कि वे पाँच रुपए प्रति मास पर उस कमरे के किराएदार हैं। दोनों दलों ने हस्ताक्षर किए।
तो इस प्रकार श्रील प्रभुपाद वृंदावन के उस दिव्य धराधाम पर स्वयं का निवास स्थान, अपनी प्रौढ़ावस्था, अपनी वृद्धावस्था के कोई त्याग समर्पण के लिए नहीं, व्यक्तिगत त्याग नहीं, व्यक्तिगत मुक्ति के लिए नहीं, अपितु बैक टू गॉड हेड लिखकर, अन्य पुस्तकों को लिखकर उनका प्रचार कार्य आरंभ करने की प्रतिबद्धता के अंतर्गत पाँच रुपए महीने के किराए के अनुबंध के साथ छत पर स्थित इस अकेले कमरे में जहाँ से उन्हें पूरा वृंदावन दिखाई देता था, निवास करने लगे। स्नान के बाद अभय ने प्रसाद लिया और विश्राम किया। जब नीचे मंदिर में उन्हें घंटियाँ सुनाई दी तो वे श्री विग्रह का दर्शन करने के लिए नीचे उतरे। गोपाल ने जो बहुत वर्षों से मंदिर के पुजारी थे और 1923 ईस्वी में उसे पुनः निर्मित होते हुए देख चुके थे, अभय को बताया था कि मंदिर के विग्रह वंशी गोपाल जी की स्थापना 350 वर्ष पूर्व निम्बार्क वैष्णव संप्रदाय के महंत प्रहलाद दास द्वारा की गई थी। स्वयं गोपाल ने राधा रानी और वंशी गोपाल जी के श्री विग्रहों को स्थापित किया था। त्रिभंगी मुद्रा में खड़े और हाथ में वंशी लिए हुए सुंदर वंशी गोपाल का श्री विग्रह बड़ा मनमोहक था। वह तीन फुट ऊँचा था और काले संगमरमर का बना था। राधा रानी का श्री विग्रह कुछ छोटा था और पीतल का बना था। श्री विग्रह सफ़ेद रंग के साधारण श्वेत वस्त्रों से आभूषित और मिट्टी के तेल के धीमे प्रकाश से आलोकित था। अभय ने देखा कि श्री विग्रहों की सेवा तो की जा रही थी, लेकिन निर्धनता के कारण वहाँ ठाट बाट नहीं था। संध्या में वृंदावन कस्बे पर सूर्यास्त होने के समय छत पर वापस, अभय छत पर वापस आए। पूरी छत अकेले उनके टहलने के लिए थी। अभय टहलते रहे और नाम जप करते रहे। यमुना से आती सांध्यकालीन ठंडी हवा का आनंद लेते हुए। कभी कभी कोई एकाकी नाव यमुना के शांत जल में जाती दिखाई देती और किसी अदृश्य भक्त के प्रार्थना गीतों की स्वर लहरी केशी घाट पर उठती सुनाई देती। भगवान कृष्ण की लीला स्थली के मध्य स्थित वह स्थान अभय को आनंददायक लगा। वे वहाँ के लिए ऐसे कोई नए नहीं थे जो एक अनजान कस्बे में पहला दिन बिता रहे हों। वहाँ की हर वस्तु उनके लिए परिचित और प्रिय थी। चूँकि वृंदावन कृष्ण का धाम था और अभय उनके सेवक थे, छह गोस्वामियों के सेवक अपने आध्यात्मिक गुरु के सेवक, इसलिए उन्हें सब कुछ घर जैसा लगा। दिन की समाप्ति पर धुंधलका होते ही नगर भर के मंदिरों में घंटे बजने लगे। अभय शत के पश्चिमी किनारे पर गए और वहाँ से हज़ारों मंदिरों का वह नगर देखने लगे। गोविंद जी मंदिर, रघुनाथ मंदिर और हज़ारों छोटों मंदिरों में भगवान कृष्ण की महिमा का बखान करते हुए संध्या आरती और भजन कीर्तन की धूम मची थी।
वृंदावन के उन दृश्यों और स्वर लहरियों की अभय के हृदय में वैसी अनुक्रिया थी जैसी एक सच्चे भक्त में होनी चाहिए। उनके मन के भाव और विचार कृष्ण, कृष्ण के भक्तों तथा कृष्ण के धाम की चेतना और सराहना से ओतप्रोत थे। स्वभावतः वे सबको उपदेश देकर यह बताने की सोचने लगे कि सभी लोग वृंदावन में मिलने वाली आंतरिक शांति और उल्लास के बारे में जानें। पर ब्रह्म कृष्ण सभी आत्माओं को आमंत्रित कर रहे थे कि वे उनके शाश्वत धाम में उतरे, उनसे जा मिले। लेकिन भारत में भी इसे बहुत कम लोग समझ रहे थे और भारत के बाहर तो लोग बिल्कुल नहीं जानते थे कि वृंदावन क्या है या यमुना क्या है या सांसारिक इच्छाओं से मुक्ति पाने का अभिप्राय क्या है। लेकिन संसार के सभी लोगों को ऐसा ज्ञान क्यों नहीं मिलना चाहिए? वृंदावन शांति का धाम था, लेकिन यह कोई नहीं जानता था, ना ही किसी में जानने की रुचि थी, परंतु सचमुच इसे ही जानने की अभिलाषा सभी में थी। तो वृंदावन पहुँचे हुए अभी श्रील प्रभुपाद को दिन भर भी नहीं बीता कि वहाँ उपस्थित अनुकूल परिस्थितियाँ देख के श्रील प्रभुपाद विचार करने लगे कि कैसे वृंदावन में मिलने वाली आंतरिक शांति और उल्लास के बारे में सभी जाने। उन्हें पता है कि ज्यादा लोग नहीं सोचते अब इस बारे में, भौतिक जगत में, देश में ही नहीं देश के बाहर भी, लेकिन इस केवल इस जानकारी मात्र से तो वो इस लालसा को, इस इच्छा को सब में फैलाने से नहीं रोक सकते। उन्हें निश्चित रूप से इस पर कार्य करना चाहिए। अभय को बैक टू गॉडहेड का ध्यान आया और इस बात का कि कृष्ण की कृपा से वे भारत के बाहर भी सारे संसार में अपने प्रचार कार्य का विस्तार कर सकते हैं। उनके गुरु भाई, अच्छा होता कि वे मिलजुल कर गौड़ी मठ में कार्य करते रहते, लेकिन उनमें से बहुत से कम से कम विधि विधानों का पालन तो कर रहे थे, लेकिन उनमें से कोई भी कुछ विशेष नहीं कर पा रहा था, सिवा इसके कि कुछ लोग किसी मंदिर की और कुछ किसी आश्रम की देखभाल कर रहे थे या श्री विग्रह की आराधना करते हुए खाने पीने और सोने में समय बिता रहे थे। परंतु इसके अतिरिक्त भी वृंदावन की महिमा का प्रसारण करने के लिए बहुत कुछ करना बाकी था। अभय भजन करने लगे और कृष्ण के विचारों में डूब गए। धीरे धीरे उनका ध्यान बैक टू गॉडहेड का अक्टूबर अंक निकालने की ओर गया। उसकी छपाई दिल्ली में जल्दी ही होनी थी, निश्चित समय के अंदर कार्य पूरा होना था। दूसरे दिन सूर्योदय के पहले ही वृंदावन के निवासी जाग गए। वे यमुना में नहाने, अपने अपने आराध्य श्री विग्रहों की पूजा करने और मंत्रोच्चार में लग गए। लेकिन अभय उनसे भी पहले जागकर छत के ऊपर के अपने कमरे में रोशनी के नीचे शांतिपूर्वक लिखने में लग गए थे। वे परिश्रम पूर्वक अंग्रेजी में लिखते जाते थे और शास्त्रीय संदर्भ अपने आप प्रकट होकर उनके विश्वास उत्पादक तर्कों में सहायता लेने लेते जाते थे। वे घंटों लिखते रहे, एक अभ्यास पुस्तिका के पन्ने पर पन्ने भरते रहे, जब तक कि धीरे धीरे जागने वाले पक्षियों का कलरव न सुनाई पड़ने लगा, जिससे अंधकार पूर्ण रात्रि की खामोशी के अंत की सूचना मिली। शीघ्र ही सूर्योदय होने वाला था।
नित्य की दिनचर्या के अनुसार अभय ने लिखना बंद कर दिया। वे अपने कमरे में ही बैठकर मंद गंभीर स्वर में हरे कृष्ण मंत्र जपने लगे। सूर्य की प्रथम रश्मियों के फूटने और नदी के जल के दृश्यमान होने के पूर्व ही कुछ बाबा लोग सड़कों में प्रार्थना गीत गाते हुए यमुना जी की ओर जाने लगे। चार बजते बजते सारे नगर के मंदिरों में घंटे घड़ियाल भगवान की मंगल आरती का संदेश देते हुए बजने लगे। अभय एक और घंटे तक अकेले जप में लगे रहे। तब वे नहाने की तैयारी करने लगे। लंबी रस्सी में बंधी बाहरी को छत कर, पर पानी खींचने के लिए उन्होंने उसे नीचे कुएँ में ढकेला। जब वे बाहर निकले तब प्रकाश फैल गया था। उनके गले से माला वाली थैली लटक रही थी। बैक टू गॉडहेड की कुछ प्रतियाँ उनके हाथ में थी। मंदिर के द्वार पर पहुंचकर वे दाहिनी ओर मुड़े और नगर की टेढ़ी मेढ़ी एक दूसरे को काटती तंग तलियों और गंदे रास्तों से होते हुए आगे बढ़े। उस क्षेत्र में दुकानें नहीं थी, केवल खामोश आवास थे, जिनमें कुछ सैकड़ों साल पुराने थे। पड़ोस में शांति थी। बंद दरवाजों के पीछे कोई खट, खटी बजाकर मधुर स्वर में हरे कृष्णा मंत्र गा रहा था। एक चौराहे पर जहाँ श्याम वर्ण की स्त्रियाँ कुएँ से पीतल के बर्तनों में पानी निकाल रही थी, अभय अपनी बाईं ओर की छोटी खुली ड्योढ़ियों वाली एक गली में गुड़े मुड़े। दोनों ओर उन्होंने अलंकरण युक्त मंदिर देखे। एक के द्वार पर दो पाषाण सिंह खड़े थे, दूसरे के द्वार पर सिंह सरीखे दांतों वाला तराशू तराशा हुआ एक हाथी। ईंट और चूने से बनी एक दीवार पुरानी होने से गिर रही थी। शीघ्र ही अभय राधा रमन मंदिर पहुँच गए, जिसकी स्थापना भगवान चैतन्य के एक प्रमुख अनुयायी गोपाल भट्ट गोस्वामी द्वारा लगभग 500 वर्ष पूर्व की गई थी। वृंदावन के निवासी इस मंदिर में दर्शन के लिए अपने संकल्प अनुसार नित्य आते जाते रहते थे। वे कड़े नियम का पालन करते थे, जिससे विभिन्न मंदिरों के दर्शन के समय वे एक मिनट का भी विलंब नहीं होता था। अभय मंदिर में प्रविष्ट हुए और उपासकों के समूह के मध्य खड़े होकर वे राधा रमन कृष्ण के श्री विग्रह का अवलोकन करने लगे। श्री विग्रह ताजे फूलों की माला पहने थे, चमकते हुए रत्नों और रेशम के परिधान में सजे भगवान कृष्ण के मुग्धकारी श्याम रंग के श्री विग्रह बहुत वैभवशाली लग रहे थे। अभय जानते थे कि राधा रमन मंदिर के पुजारी संस्कृत के सम्मानित व्यक्ति थे और उनमें से कुछ अंग्रेज़ी भी जानते थे। इसलिए अभय अपने साथ बैक टू गॉडेड की कुछ प्रतियाँ ले गए थे। वे युवा पुजारी विश्वम्भर गोस्वामी से मिले, जिनकी आयु लगभग तीस वर्ष की थी और जो अपने पिताजी की मृत्यु के बाद वकालत का पेशा छोड़कर मंदिर के प्रबंध का कुछ कार्य देखने में लग गए थे। मंदिर की व्यवस्था जाति गोस्वामी प्रथा के अधीन थी और इस तरह विगत 500 वर्षों से उसकी देखरेख विश्वम्भर के पूर्वजों द्वारा होती आ रही थी। विश्वम्भर बहुत से साधुओं से मिल चुके थे, लेकिन अभय के प्रति शिष्ट और विनम्र व्यवहार से वे तत्क्षण प्रभावित हुए। उन्होंने बैक टू गॉडहेड की प्रतियाँ स्वीकार की और वे अभय के साथ बैठकर उनसे वार्तालाप करने लगे। इसके बाद अभय वृंदावन की घुमावदार गलियों को पार करते हुए राधा दामोदर मंदिर पहुँचे। मार्ग में उन्हें वृद्ध बाबा लोग मिले और जल से ले जाती हुई स्त्रियाँ मिली और एक खुली ड्योढ़ी के निकट एक दुकान मिली जहाँ लोग एक शिवलिंग की आराधना कर रहे थे। एक पक्की दीवार के ऊपर बैठे वानर इस छत से उस छत पर, इस शिला फाटक से उस शिला फाटक पर कूद रहे थे और गली में नीचे जाते हुए अभय की ओर देखकर चहकते हुए, कटकटाते हुए भाव भंगिमा बना रहे थे। सवेरा होने के साथ खुले फाटक के अंदर खेलते हुए नंगे पैर वाले बच्चे अधिकाधिक संख्या में दिखाई देने लगे। अभय माला की थैली में दाहिना हाथ डाले हुए और जप करते हुए चले जा रहे थे। उनके होठ मंद गति से हिल रहे थे। वृंदावन में शायद ही कोई जानता हो कि वे कौन हैं, लेकिन एक वयोवृद्ध सुसंस्कृत बंगाली सज्जन के रूप में वे कोई असामान्य दृश्य नहीं प्रस्तुत कर रहे थे। वे एक धर्मनिष्ठ बाबू थे, ऐसे नगर में जो पूर्ण रूपेण धर्म को समर्पित था। जब हम सुनते हैं कि वृंदावन में शायद ही उन्हें कोई जानता रहा हो कि वो कौन थे, तब हम आज की आज की परिप्रेक्ष्य में ये भी स्मरण कर सकते हैं, शायद ही कोई ऐसा होगा वृंदावन में जो नहीं जानता होगा आज कि श्रील प्रभुपाद कौन है। अभय नियमित रूप से वृंदावन के प्रसिद्ध मंदिरों में जाते और बाद में दुकानों से चीजें खरीदते। वे अपने स्थान पर खाना पकाने के लिए साग भाजी लिए हुए 11 बजे के आसपास लौटते। मिट्टी के तेल से चलने वाले स्टोव पर तीन खाने वाले कुकर में वे भात, आलू और कभी-कभी सब्जी पकाते। वे चपाती भी बनाते। दिन भर में वे केवल एक बार दोपहर में भोजन करते और शाम को एक प्याला दूध ले लेते। जब उन्हें भोजन बनाने का समय न मिलता तो वे भगवान का प्रसाद ग्रहण करके रह जाते। दोपहर के खाने के बाद वे पंद्रह मिनट के लिए झपकी लेते और फिर लिखने में लग जाते। उनसे मिलने के लिए शायद ही कोई आता। वे अकेले रहकर लिखते रहते। सूर्यास्त के ठीक पहले वे पुनः मंदिरों में जाते। केशी घाट पर उन्हें यहाँ वहाँ अकेले बैठे और यमुना की ओर मुख किए साधु दिखाई दिए। स्वयं यमुना में कोई अधिक भीड़ न दिखाई दिखाई देती। एक दो नावें कभी-कभी उसके शांत जल पर धीरे-धीरे तैरती होती। कभी-कभी कोई मछली जल के ऊपर छलांग लगा जाती या कोई पक्षी नीचे आँख गड़ाए जल के ऊपर से निकल जाता। केशी घाट शांत और सुंदर लगता, विशेषकर सूर्य के शिथिल पड़ जाने के बाद। अभय को देखकर साधु लोग वृंदावन की प्रथा अनुसार जय राधे कहकर उनका स्वागत करते और हरे कृष्ण कहकर अभय उसका उत्तर देते। संध्या समय जब अभय नगर में से होकर वापस लौटते तो अपने को एक के बाद दूसरे कीर्तन की स्वर लहरियों से आनंदित पाते।
राम, कृष्ण, चैतन्य, नृसिंह, शिव के मंदिरों, आश्रमों, घरों, यहाँ तक कि सड़कों में चलते जन समूहों से भी कीर्तन के बोल उठते रहते। हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्णा, हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम, हरे हरे, हरे कृष्णा हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्णा, हरे हरे, हरे राम हरे राम, राम राम, हरे हरे। वे प्रायः देखते कि बंगाली विधवाएं किसी बड़े कमरे में एक साथ रह रही हैं। ऐसी हजारों विधवाएं वृंदावन में आश्रमों में रह रही थी। उनकी जरूरतें बहुत थोड़ी थी। वे मोटी सफेद साड़ियां पहनती थी, बाल कटाकर छोटे रखती थी और मथुरा जाने के लिए भी वृंदावन छोड़ने को तैयार नहीं थी। वे केवल वृंदावन में रहना चाहती थी और हरे कृष्ण रटते हुए वृंदावन में मरना चाहती थी। एक आदमी मृदंग बजाता और कीर्तन का नेतृत्व करता बैठा होता और विधवाओं का समुदाय आगे पीछे तालियां बजाता हुआ बाल सुलभ वाणी में उनका अनुगमन करता। मृदंग, ताली और गायकों से जो कोई पटु गायक नहीं थे लेकिन सच्चे भक्त थे, मिलकर संध्या के समय बड़ी ही मधुर ध्वनि निकलती थी। अभय जब चलते होते तो एक कीर्तन की आवाज पीछे छूटते ही आगे दूसरे कीर्तन की आवाज जोर से सुनाई देने लगती और उसके मंद पड़ते ही अगले कीर्तन की आवाज आने लगती। किसी मंदिर में अनवरत गति से कोई घंटा बजता रहता जिसकी आवाज मृदंग और मंजीरे की ध्वनि में जा समाती। कभी-कभी मंडली या केवल एक व्यक्ति अपने राधे राधे के गान में विभोर अभय के पास से निकल जाता। यहाँ तक कि आपसी अभिवादन भी कीर्तन में होता, जय राधे, हरि बोल आदि। लोगों का एक दूसरे के पास से होकर निकल जाना, बैलगाड़ियों का चरमराना, लोगों का आपस में परिहास करना या बाजार में दिन का अंतिम सौदा करना, आवारा गायों का घर लौटना, उनके गले में बंधी घंटियों का घनघनाना, हर चीज कृष्ण के संदर्भ में होती प्रतीत होती थी। और जब अभय एकांत वंशी गोपाल मंदिर लौटते तो वहां भी कीर्तनों की ध्वनियां उन्हें सुनाई देती। हाँ, ये कीर्तन सार्वजनिक न होकर अधिक निजी होते थे, जैसे किसी कमरे में केवल पति पत्नी कीर्तन में लीन हो, पति मृदंग बजाकर भजन की एक पंक्ति गाता और पत्नी उसका अनुसरण करती हुई उसे दोहराती। वृंदावन कोई सामान्य नगर नहीं था। वहां हर गाने वाले का संगीत मधुर था और हर एक अपने ढंग का दक्ष संगीतज्ञ था और हर एक कृष्ण के गुण गाता था। कृष्ण हर अवसर पर और हर घटना में उपस्थित होते। वास्तव में वृंदावन कभी सामान्य नगर नहीं था। आज का वृंदावन भी श्रील प्रभुपाद द्वारा बताया जाने वाला वृंदावन कम से कम 40-50 वर्ष पहले का वृंदावन है, 60 वर्ष पुराना, पर आज का वृंदावन भी बहुत भिन्न नहीं प्रतीत होगा यदि हम उसे श्रील प्रभुपाद की दृष्टि से देखने, सुनने और समझने का प्रयास करें। श्रील प्रभुपाद कहते हैं, कृष्ण की महिमा को कोई नहीं समझ सकता। यही हाल वृंदावन का है। जिस भूमि को वृंदावन कहते हैं उसकी क्षमता भी असीम है। जब आप वृंदावन जाएं तो आप वहां अब भी आध्यात्मिक वातावरण की असीम शक्ति पाएंगे। यदि आप वृंदावन जाएं तो आप देखेंगे कि वहां अब भी कितने ही संत और महात्मा वृंदावन धाम की उपासना में लगे हैं। जैसे भगवान कृष्ण उपास्य हैं, उसी तरह उनका धाम वृंदावन भी उपासना के योग्य है।
तो आज का ये सत्र पूरी तरीके से श्री धाम वृंदावन की महिमा पे समर्पित रहा। श्री सतस्वरूप दास गोस्वामी जी ने प्रभुपाद की, श्रील प्रभुपाद की सुंदर स्मृतियों में से बहुत ही दिव्य छवि उपस्थित की है वृंदावन धाम की। और सभी से अनुरोध रहेगा कि आज के लिए हम सत्र को जब यहाँ पर समाप्त कर रहे हैं तो अपने मन मस्तिष्क में श्री वृंदावन धाम की उसी दिव्य छवि का हम स्मरण करने का, उसे स्थिर करने का प्रयास करें। तो सत्र को आज के लिए यहीं पर विराम देते हैं। श्रील प्रभुपाद की जय, श्रील गुरुदेव की जय, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। हरे कृष्णा।